Nifty और Bank Nifty के Future OI बिल्डअप को देखेंगे तो एक डराने वाली तस्वीर आपको नजर आएगी, क्योंकि दोनों पे Nifty और Bank Nifty पे सिग्निफिकेंट शॉर्ट बिल्डअप हमें आज देखने को मिला है। मतलब दबा के लोगों ने इस पे शॉर्ट किया है। वहीं पाँच दिनों का एवरेज अगर देखें आप Nifty का और Bank Nifty का भी, तो मीडियम टर्म में लॉन्ग अनवाइंडिंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है। मतलब जिन लोगों ने Nifty और Bank Nifty पे लॉन्ग किया था उन्होंने अपने पोजीशन को कम किया है, घटाया है या ख़त्म कर लिया है, क्लोज कर लिया है। तो इस हिसाब से अगर देखेंगे तो दोनों ही इंडाइसेस के ऊपर हमें वीकनेस तो नज़र आ रही है। वहीं आप OI चेंज में देखेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा यहाँ पे 2.26% का open interest Nifty में चेंज हुआ और 1% का प्राइस आपका नीचे की तरफ जाता हुआ दिखाई पड़ा है। अब बात करेंगे कि वो कौन से लेवल है जो इम्पोर्टेंट रहेंगे मार्केट में Nifty के ऊपर। इसके लिए हम लोग चलेंगे ऑप्शन चेन के ऊपर और देखेंगे वो कौन से लेवल है जो रेसिस्टेंस और सपोर्ट का काम कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। हम लोग अभी हैं Nifty का ऑप्शन चेन के ऊपर, देखेंगे 24,472 के ऊपर Nifty की क्लोजिंग हुई है और 24 अक्टूबर की एक्सपायरी की हम लोग बात कर रहे हैं। Nifty के इस लेवल को देखेंगे तो two lakh forty seven thousand lots का open interest आपको खड़ा दिखाई पड़ेगा। 58,000 लॉट्स का open interest एडिशन है। स्ट्राइक है 24,800 का। यह एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस का काम करेगा। इसके अलावा इस लेवल को भी देखिए, 1,94,000 लॉट्स का open interest दिखाई पड़ेगा, 24,700 का स्ट्राइक और 1,54,000 लॉट्स का open interest आपको इस जगह दिखेगा, 24,600 का स्ट्राइक। तो ये जो 24,600, 24,700 और 24,800 के लेवल्स हैं, यह मेजर रेसिस्टेंस का काम करने वाले हैं Nifty के ऊपर। दूसरी तरफ सपोर्ट की बात करेंगे तो आपको एक मामूली सा सपोर्ट यहाँ दिखेगा 1,32,000 का, जो है आपका 24,400 के ऊपर। इसके नीचे फिसलेगा तो 1,02,000 लॉट्स का open interest आपको दिखाई पड़ेगा, 24,300 का स्ट्राइक है। इसके बाद आप देखिए इधर बीच में काफ़ी कोई भी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें दिखाई नहीं पड़ रहा है 24,000 के पहले, जहां पे आपको 2,30,000 लॉट्स का open interest दिखाई पड़ेगा।
और स्ट्राइक है 24,000 का। तो सपोर्ट जहाँ तक सवाल है आपके 24,000 का स्ट्राइक, 24,300 और 24,400 का स्ट्राइक हमारे लिए सपोर्ट का काम कर सकता है Nifty के ऊपर। Nifty के इस ऑप्शन चेन के ऊपर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल आपको नजर आएगा वो 24,500 का लेवल नजर आएगा, क्योंकि कॉल साइड में 1,10,000 लॉट्स का open interest आपको दिखाई पड़ेगा, 92,000 लॉट्स का एडिशन भी है। साथ में पुट साइड को अगर देखेंगे तो 1,38,000 लॉट्स का open interest आपको दिखेगा, मामूली सा अनवाइंडिंग दिखाई पड़ेगा। तो यह मेक और ब्रेक लेवल है जिस पर अभी भी बुल्स और बेयर्स में फाइट चल रही है और Nifty 24,500 के नीचे क्लोज होता हुआ दिखाई पड़ा है, तो थोड़े से बेयर्स भारी पड़ते हुए दिखाई पड़ रहे हैं Nifty के ऊपर। ट्रेडिंग रेंज की बात करेंगे 24,300 से 24,600 का एक ट्रेडिंग रेंज, इनफैक्ट 24,700 तक का एक ट्रेडिंग रेंज दिखाई पड़ रहा है। पिवट स्ट्राइक आपका 24,500 का, इसके ऊपर रहेगा 24,550, 24,600 की तरफ, और इसके ऊपर टिकना शुरू होगा तो 24,650 और 27,000 की तरफ जा सकते हैं। लेकिन 24,500 के नीचे फिसलेगा तो 24,400, 24,350, 24,300 की तरफ जा सकते हैं। बड़ी गिरावट हमें 24,300 के नीचे दिखाई पड़ेगी और Nifty फिर 24,000 की तरफ जा सकता है। बड़ी अगर हमें रैली देखनी है तो 24,800 के ऊपर मार्केट को निकलना पड़ेगा, तब जाके हम एक अच्छी खासी ऊपर की तरफ मूव देख सकते हैं बैंक Nifty के ऊपर। OI spot पे अगर देखेंगे तो आपको Nifty के 24,400 के पुट के ऊपर बाइंग होते हुए दिखाई पड़ेगा 24 अक्टूबर की एक्सपायरी। इसके अलावा 23,900 के भी पुट पे बाइंग होते हुए दिखाई पड़ेगा। Bank Nifty के पुट पे भी बाइंग होते हुए दिखाई पड़ेगा। Nifty के 24,300 के पुट पे भी हमें बाइंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है। अभी देखिए Nifty के बहुत सारे पुट के ऊपर बाइंग होते हुए दिखाई पड़ता हुआ हमें दिख रहा है। फिर Nifty के पुट के ऊपर भी बाइंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है, Bank Nifty के पुट के ऊपर भी बाइंग होते हुए दिखाई पड़ेगा। बीच बीच में आपको कॉल में दूर का कुछ कॉल बाई होते हुए दिखाई पड़ रहा है, वह एक इंडिकेशन है कि वो हेजिंग के लिए भी खरीदा गया होगा, ऐसा अंदेशा है। उसके अलावा आपको बहुत सारा ढेर सारा पुट बाई होते हुए दिखाई पड़ेगा Nifty के 24,100, 24,350 के स्ट्राइक के ऊपर भी। तो ओवरऑल अगर देखेंगे OI spurts के ऊपर भी हमें वीकनेस नज़र आ रहा है और जो सेंटीमेंट नज़र आ रहा है लोगों में पुट बाइंग करने का सेंटीमेंट ज़्यादा नज़र आ रहा है। Nifty का पीसीआर देखेंगे 0.5 के ऊपर है, बता रहा है कि थोड़ी बाउंस हमें देखने को मिल रही है, मिल सकती है, लेकिन वो अभी बाउंस जो मिल रहा है मार्केट के ऊपर वह सेल करने के लिए यूज किया जा रहा है। तो जहाँ तक अभी मार्केट है जो भी बाउंस आ रहा है तो एक तरह से वो फंसाने वाला बाउंस है और सेल के लिए यूज हो रहा है। Max Pain को देखेंगे तो वो भी बता रहा है कि एक बाउंस तो होगा, लेकिन अगर वो बाउंस सेल के लिए यूज किया जाएगा तो एक तरह से वो भी आपको फंसाने वाला ही बाउंस रहेगा। Nifty के OI बिल्डअप देखेंगे तो आपको पुट बायर्स दिखाई पड़ेंगे और साथ ही साथ आप देखिए जिन लोगों ने पुट को शॉर्ट कर रखा था वहां से कवरिंग होते हुए भी हमें दिखाई पड़ रही है। और देखिए दबा के आपको जो इन द मनी कॉल्स हैं वहाँ राइटिंग होते हुए दिखाई पड़ेगी। दूर के थोड़े कॉल के ऊपर हमें बाइंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है। हो सकता है कि ये हेजिंग के पर्सपेक्टिव से भी बाइंग किया गया हो, क्योंकि जब भी मार्केट एक तगड़ा मार्केट में जब भी एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिलती है तो हमें एक बाउंस भी उसके ऊपर देखने को मिलता है। तो उस बाउंस को प्ले करने के लिए शायद यह दूर का कॉल बाई करके हेज किया गया हो, अनवाइंडिंग भी देखने को मिल रहा है। मतलब आप देखें तो ओवरऑल जो OI बिल्डअप है Nifty का, यह भी एक कमजोरी का ही संकेत दिखाई दे रहा है इसके ऊपर। कमेंट में आप बताइए कि आपको Nifty के ऊपर क्या लग रहा है और वे कौन से लेवल है जो Nifty पे आपको आते हुए दिखाई पड़ रहे हैं।